नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका क्रिकेट विद नाराइन के साथ तो गाईज आज का मैच होने वाला है चिन्ने सुपर किंग्स और लखनो सुपर जायंट्स के बीच बुबोन स्टेडियम को मुंबई से साम साड़े साथ बजे याने कि केल राउल के सामने होंगे सर र प्लेटिव के लिए पिछले मैच के और गाईज पीछ के अगर हम बात करे तो बैटिंग के लिए ये पीच काफी जाधा अच्छा है स्पीनरों को भी या काफी मदद मिलती है जैसे कि हमने पिछले मैच में देखा था लेकिन डियू जो है काफी बड़ा फैक्टर हो सकता ह इसलिए जो भी टीम यहां टॉट जीतेगी वो पहले फिल्डिंग करना चाहेगी चलिए अब बात कर लेते हैं कि लकनो सुपर जैंट्स की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकते हैं नमबर वन होंगे केयल राउल, नमबर टू होगे क्विंटन डिकॉक, नमबर त्री होगे इवन लुईस, नमबर फोर होगे मनिश पांडे, नमबर फाय होगे दीपा कूडा, नमबर सिक्स होगे क्रुनाल पांडे, नमबर सेवन होगे मोसीन खान, नमबर एट होगे आयु नमबर 4 मोहिन अली, नमबर 5 अंबाती राइडू, नमबर 6 रविंद्रा जड़ेजा, नमबर 7 महेंद्र सिंग दोनी, नमबर 8 ड्वेन ब्रैवू, नमबर 9 राजवर्दन हंगरेकर, नमबर 10 तुशार देशपांडे, नमबर 11 एडम मिलने, तो ये हो सकती है चेने सुपर किंग्स की प्लेइंग 11, अब बात कर लेते हैं कि सबसे ज़्यादा रण कोन मार सकता है इस मैच में और सबसे ज़्यादा विकेट कोन ले सकता है, तो मुझे ऐसा लगता है कि सबसे ज़्यादा रण रॉबिन उत्तपा मारेंगे, क्योंकि पिछले मैच में रॉबिन उत्तपा अच्छी बैटिंग कर रहे थे, 21 बॉलों में 28 रण बनाये थे, लेकिन शेल्डं येक्शन की अच्छी विकेट की बशेसे वो आउट हो गए थे, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है इस मैच में वो सबसे ज़्यादा रन बनाएंगे, वही सबसे ज़्यादा विकेट की अगर हम बात करेंगे, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ड्वेन ब्रावो इस मैच में सबसे ज़्यादा विकेट लेंगे पिछले मैच में भी उनका form काफी ज़्यादा अच्छा था तो मुझे ऐसा लग रहा है कि वो ही इस बार भी सबसे ज़्यादा विकेट लेंगे चली अब प्रेडिक कर लेते हैं कि कुन सी टीम ये मैच जीत सकती है तो मुझे ऐसे लग रहा है कि डिपेंडिंग चाम्पियन वापसी कर लेगी इस मैच में चेन्ने सुपर किंग जीतेगी ये मैच चलिए आप बात कर लेते कि Dream 11 की टीम क्या हो सकती है इसमें मैंने Captain रखा है Robin उत्तपा को और Vice Captain रखा है केल राउल को तो चलिए गाईद आज के लिए बस इतना ही मिलते है अगली वीडियो में वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें